हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं sport Cricket चैनल और इंडिया का त्योहार टाटा आईपीएल होने वाला है शुरू और इस वीडियो से हम लोग हमारे इस साल के आईपीएल के वीडियोस की शुरुआत करेंगे। पहला मैच जो कि गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में खेला जाएगा, उसकी बात करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। मैच का प्रीव्यू करेंगे, प्रेडिक्शन करेंगे, पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा डिस्क्रिप्शन में आपको विराट Cricket टिप्स का व्हाट्सएप नंबर दिया है, उन्हें मैसेज कीजिए, उनके पास आपको मैच की विनर टीम, Session और टॉस की रिपोर्ट मिलेगी। काम बहुत बढ़िया है, एक बार चेक कीजिए। पहले मैच में आपको फ्री डेमो भी मिलेगा। तो भाई शुरुआत करते हैं डिफेंडिंग चैंपियंस गुजरात टाइटंस के साथ। पिछले साल बहुत ज्यादा अंडरडॉग के तौर पर ये टीम आई थी। ऑक्शन के बाद सभी को लगा था कि ऑन पेपर ये टीम जो है थोड़ी सी हल्की है, पर जिस तरीके से कंसिस्टेंटली इन्होंने पूरे सीजन में परफॉर्मेंस दिखाया, क्वालिफाई किया, प्लेऑफ्स में भी अंडर प्रेशर बढ़िया परफॉर्म किया और इवेंचुअली टूर्नामेंट को जीता और सभी को उन्होंने गलत भी साबित किया। अब इस साल गुजरात टाइटंस की टीम कितनी अच्छी है उसकी बात कर लेते हैं। तो एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं। शुभमन गिल के साथ मेरे ख्याल से टीम मैथ्यू वेड को ओपन कराएगी। फिर वृद्धिमान साहा टीम के पास है, हार्दिक पांड्या कप्तान चार पर होंगे, David Miller, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Mohammed Shami, R Sai Kishore, Joshua Little और यश दयाल मेरे ख्याल से टीम की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन रहेगी। टीम के पास बड़े खिलाड़ियों में केन विलियमसन का ऑप्शन है, अल्जारी जोसेफ भी टीम के पास है, पर इस पहले मैच में मेरे ख्याल से टीम कुछ ऐसी प्लेइंग इलेवन खिला सकती है। टीम के रिव्यू की बात करूं तो पिछले साल के मुकाबले इस साल ये टीम मुझे और भी ज्यादा बेहतर नजर आ रही है। शुभमन गिल का पिछले एक साल में कद काफी ज्यादा बड़ा है। हार्दिक पांड्या मिडिल ऑर्डर में अपने आप को बहुत ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाज के तौर पर प्रूव कर चुके हैं। मैथ्यू वेड का पिछला सीजन बुरा रहा था, पर इस सीजन चांसेस है कि वो अच्छा खेलेंगे। इसके अलावा डेविड मिलर का भी पिछले एक डेढ़ साल में टी ट्वेंटी के Cricket में परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहा है। बॉलिंग में भी राशिद खान का रिसेंटली पीएसएल में काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था। जॉशुआ लिटल टीम के लिए बहुत बढ़िया एडिशन है और इसके अलावा मोहम्मद शमी भी टीम के पास है जो कि इनके बॉलिंग अटैक को लीड करेंगे। तो ये तो बात हुई गुजरात टाइटंस की। अब इनके अपोनेंट चेन्नई सुपर किंग्स की भी बात कर लेते हैं। पिछला सीजन चेन्नई के लिए बहुत ज़्यादा फॉरगेटेबल रहा था, बहुत ज़्यादा मुश्किल सीजन रहा था। नौवें स्पॉट पर उन्होंने फिनिश किया था, सेकंड लास्ट ये टीम रही थी। इस साल खैर टीम परफॉर्मेंस को जो है इंप्रूव करना चाहेगी। बेन स्टोक्स का एक बहुत बढ़िया इन्होंने एडिशन अपनी टीम में किया है। बाकी भी माइनर कुछ ट्वीक्स टीम ने किया है, तो इनकी भी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं। ओपन तो टीम मेरे ख्याल से ऋतुराज गायकवाड़ और डेवन कॉनवे के साथ ही करेगी। दोनों ही बल्लेबाजों को एक्सलेट करने में टाइम लगता है, पर दोनों ही कंसिस्टेंटली रन बना सकते हैं। इसके बाद टीम के पास Ambati Rayudu, Ben Stokes, Moeen Ali, Shivam Dube, M S Dhoni और रविंद्र जडेजा है। बैटिंग ऑर्डर को ये मैच के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। फिर आर हंगरकर, मिचेल सेंटनर और दीपक चाहर। ऑलराउंडर्स कई सारे हैं, तो बॉलिंग में इन्हें ज्यादा ऑप्शन की कमी कभी नहीं होगी और कप्तान एम एस धोनी है तो वो भी ओवर्स को बहुत बढ़िया तरीके से मैनेज करेंगे। पर हाँ, बेन स्टोक्स को टीम किस तरीके से यूज करती है ये मैं देखने में इंटरेस्टेड रहूंगा। अगर आपको उनका फुल यूटिलाइजेशन करना है तो आपको उन्हें ऊपर ही बैटिंग करानी पड़ेगी। जितना वो ऊपर बैटिंग करेंगे उतना टीम के लिए बेहतर रहेगा। ये मैच क्लास ग्राउंड है श्री नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। पिच की बात की जाए तो जनरली फ्लैट सरफेस होता है, पर क्योंकि ये टूर्नामेंट का पहला मैच है तो थोड़ी बहुत मुझे लग रहा है पिच में हमें ग्रास देखने को मिलेगी। तो फास्ट बॉलर्स को शुरुआत में मूवमेंट मिलेगा और पावर प्ले में विकेट गिरने के भी चांसेस रहेंगे, तो पावर प्ले में ज़्यादा रन नहीं बनेंगे, या ध्यान में रखिए। इसके अलावा स्पिनर्स को भी क्योंकि ग्राउंड बड़ा है तो जनरली मदद मिलती है, तो ओवरऑल हमें लो स्कोरिंग मैचेस ही देखने को मिलते हैं। या आपको यहाँ पे रिकॉर्ड देखकर भी पता चलेगा एवरेज फर्स्ट टीम स्कोर यहाँ पे एक सौ साठ का है। टारगेट चेस करने टीम को जनरली एडवांटेज रहता है, क्योंकि अगर आपके टारगेट माइंड में हो तो फिर उसके बाद यहाँ पे चेस करना उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता, तो टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना ही ज़्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा और एक्सपेक्टेड स्कोर एक सौ साठ के आसपास का ही रहेगा।
तो अब ड्रीम इलेवन टीम की बात कर लेते हैं तो पावर प्ले में मूवमेंट मिलेगा फास्ट बॉलर्स को, मुझे लग रहा है थोड़ी बहुत पिच में हमें ग्रास देखने को मिलेगी। तो ऐसे में दीपक चार काफ़ी वाइटल पिक हो सकते हैं, जॉशुआ लिटल अच्छी पिक होंगे, मोहम्मद शमी अच्छी पिक होंगे। इसके अलावा स्पिनर्स को भी यहाँ पे ठीक ठाक मदद मिलती है, तो रविंद्र जडेजा, मोइन अली, राशिद खान, मिचेल सेंटर, इन सब का रोल भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। बेन स्टोक्स भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी पिक होंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों में वो आपको अच्छे खासे पॉइंट्स कमा कर दे सकते हैं। अब Match Prediction की बात कर लेते हैं तो मेरे ख्याल से ये मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स जीतेंगे। गुजरात टाइटंस का होम ग्राउंड जरूर है, पर मेरे ख्याल से इस पहले मैच में चेन्नई का पलड़ा मुझे हल्का सा भारी नजर आ रहा है कंडीशंस को देखते हुए। मेरे ख्याल से सीएसके इस मैच में बाजी मारेंगे। आपको क्या लगता है आप जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। जय हिंद।